असलाम अलेकुम नाजरीन, फंटीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को हमारी पूरी टीम की जानिब से दिली एद मुबारे दोस्तो आपका मैजबान खलील रशीद, आज आपकी खिदमत में एक बड़ा दिल्चस्प और मज़ेदार प्रोगाम फिल्मी एद मुकाबले के साथ हाजर है उस प्रोगाम में हम बात करेंगे एद लज़ा के दिन रिलीज होने वाली फिल्मों के मुकाबले के हवाले से कि एदुलजा के मुवाके पर सिन सर्किट में रिलीज होने वाली फिल्मों के दर्मयान होने वाले मुकाबलों में किस फिल्म को शिकस्ते फाश हुई और कौन से फिल्म कामयाबी से हमके नार पूई प्रोगाम के आगाज में हम बात करते हैं साल 1974 की 1974 दिसंबर में आने वाली एदूलजा में हिदायतकार नजर शबाद की फिल्म शमा और हिदायतकार नज़र असलाम की फिल्म शराफत के दर्मयान मकाबला रहा शमा में मुहम्मद अली, नदीम और वहीद मुराज्जे से सुपरस्टार्स कास शामिल थी जबके इनके मुकाबिल जेबा बेगम, दीबा बेगम और बाबर शरीफ जैसी बड़ी फंकाराएं इस फिल्म की कास में शामिल थी जब नदीम शबनम के साथ मुसिकार रॉबिन घोश की खुबसूरत मुसिकी भी उस फिल्म का हिस्सा थी तो नाजरें शमा ने बॉक्स आफिस पर जबरदस्त कामियाबी असिल की शराफत भी गो के बॉक्स आफिस पर कामियाब रही लेकिन ये इत का मकाबला नदर शबाब के फिल्म शमा के सर रहा और ये कामियाबी शमा के हिस्से में आई तो आई ये देखते हैं फिल्म शमा का ये खुबसूरत गीत नाजरीन अब चलते हैं सन 1975 की तरफ सन 1975 में आने वाली एदुलाजा पर इदायतकार नजर शबाब के फिल्म नोकर और इदायतकार सेज़ सुलिमान के फिल्म जन्जीर के दर्मियान मकाबला रहा आपको ये भी बताते चलें कि इस एद पर पंजाब सर्किट में फिल्म दुलानेक रात की भी रिलीज हुई इस फिल्म के प्रेंट कुछ कम बने थे तो लहाजा इस फिल्म को पहले पंजाब सर्किट में इस एदुलाजा याने 1975 की इद पर रिलीज किया गया सिन सर्किट में ये फिल्म रिलीज ना हो सकी जबके सिन सर्किट में नजर शबाब के फिल्म नोकर और सिय सुलिमान के फिल्म जंजीर के दर्मियान मकाबला रहा नाजरें 1974 की तरह इस बार फिर 1975 की इद अलजा के मकाबले में भी नजर शबाब फाते रहे और इनके फिल्म नोकर ने जबरदस्ट बॉक्स ओफिस पर कामियाभी आसिल की जबके सियस सुलिमान के फिल्म जंजीर बॉक्स ओफिस पर कोई रंग ना जमा सकी और ये इद मुकाबला मुहम्मद अली जेबा और नन्ना की शानदार कॉमेडी फिल्म नोकर ने जीता लाख करो इनकार सुसर जी रंग लाएगा प्यार दुलहन मैं लेके जाऊंगा कसम से लेके जाऊंगा तुलो जी सरकार बुलालो चाहे खानेदार दुलहन मैं लेके जाऊंगा कसम से लेके जाऊंगा ओ लाख करो इनकार नाजरें यकिनन फिल्म नोकर के सौंग को आपने बहुत इन्जॉई किया होगा और हमारे प्रोगाम को भी आप यकिनन अन्जॉई कर रहे होंगे आज इद का पहला दिन है खुशियों भरा दिन है और हमने कोशिश की है आपकी माजी की एदों की यादें भी आपको ताजा करते रहें आपको उस दोर में हम अपने बातों के जरीए अपने सौंग के जरीए उस सारी याद आपको दिलाते रहें जिन यादों के साथ आपका माजी जुड़ा हुआ है क्योंकि यकिनान माजी में फिल्म और एद इसका हमेशा जे चोली दामन का साथ रहा और फिल्म भी नों कि कोई एद सैनमा के बगएर फिल्म के बगएर कभी पूरी ना होती थी तो आईए चलते हैं सन 1976 की तरफ नाजरें सन 1976 में तेन फिल्मیں एद तुल अज़ा पर कंफर्म थी मौमद आली जेबा फिल्म और इद मुलाद नजमा की फिल्म आपका खादम जबके मौमद आली जेबा ही की दूसरे फिल्म फूल और शोले और बदर मुणिक की फिल्म इंतकाम के शोले ये फिल्म में 1976 की एदुल अज़ा पर रिलीज के लिए कन्फरम थी लेकिन फूल और शोले की चूंकर इस एद पर सबसे ज़्यादा हाइप थी लेकिन बदकिस्मती से इस फिल्म के प्रिंट बरवक्त तयार ना हो सके और इद से चंद में पहले फूल और शोले को इद मुकाबले से कट कर दिया गया और ये फिल्म इद मुकाबले से बाहर हो गई फिल्म रिलीज इद पर ना हो सकी 1976 की एदुल अज़ा पर आपका खादिम और इंतकाम के शोले रिलीज हुई और दोनों ही फिल्मे कोई बड़ी जूबले तो ना मना सकी लेकिन बहराल इंतकाम के शोले की निजबत आपका खादिम को लोगों ने ज्यादा पसंद किया और इसीप पर इंतकाम के शोले की निजबत ज्यादा चलने वाले फिल्म आपका खादिम हिसाबित हुई जब तक समर में तू नहो ये रख ये खुश्बू नहो कल्यों में है खुश्बू तेरी तूलों में है जल्वा तेरा तरह में को ये इसे इसे है जी नाजरीन 1976 के बाद अब चलते हैं हम इदुल अजा 1977 की तरफ नाजरीन 1977 की इदुल अजा पर जिस फिल्म की सबसे ज़्यदा धूम थी वो हिदायतकार हसन असकरी की पहली अर्दो फिल्म सलाखें थी जिसके मरकजी करदार मुहमद अली और बावरे शरीफ अदा कर रहे थे सलाखें की इस इत पर बड़ी जबरदस्थ हाय थी और फिल्म बीनों को सबसे ज़्यदा शिदत से इस फिल्म का इंतजार था नाजरीन इसके साथ हिदायतकार असलम डार के फिल्म बड़े मिया दीवा ने और हिदायतकार हसन तारिक के फिल्म कालू की भी नमाईश इस इत पर होना थी लेकिन सलाखें जिस फिल्म का फिल्म बीनों को सबसे ज़्यादा इंतजार था किसी नागुजीर वजवात की बिना पर ये फिल्म इस इत पर रिलीज ना हो सकी और इत से चंद दिन पहले इस फिल्म को ड्रॉप कर दिया गया नाजरें सिन सरक्ट में सलाखें एवर एडी ये फिल्म के फिल्माबाद कराची और सिन के דूसरे तमारुच Memo के लिए सैंमास भी बुक कर लिए थे बड़े अच्छे सैंमास फिल्म के लिए बुक किये गए थे और इस फिल्म की बड़ी धूम थी लेकिन जब ईद से चन्द दिन पहले इस फिल्म की नुमाईश मुलतवी हुई तो फिल्म बेनों की जानिब से भी बहुत ज्यादा दुक्का इजार हुआ जबके एवरडी पिक्चर्ज ने सलाखें जिन जिन सैनमाओं में रिलीस करनी थी वहाँ अपनी एक रुकी हुई फिल्म मौबत मर नहीं सकती को इसकी जगा रिलीस किया और उन तमाम सैनमाओं पर एदुलजा 1977 पर मौबत मर नहीं सकती रिलीस की जबके इसके मुकाबले में हसंतारिक की कालू और अस्रमडार की बड़े मियाद दिवाने रिलीस हुई नाजरीन मौबत मर नहीं सकती कई सालों से इलतेवा का शिकार एक रुकी हुई फिल्म थी जो के जिसे एड़वांस में ही एक फ्लॉप फिल्म करार दिया जा रहा था और एवरडी पिक्चर्स का शायद ख्याल था कि मुमकीन है कि इद फेस्टिविल में ये फिल्म कुछ बैतर बिजनिस कर ले लेकिन ये फिल्म बुरी तरह नाकामी से दोचार हुई जबके बड़े मियाद दिवाने और कालू ये दोनों फिल्में भी बॉक्स आफिस पर को मन में खुछियों का डेरा है नाजरें 1977 के बाद आप चलते हैं हम एदुलजा 1978 की तरह दो फिल्मों के दर्मियां सिंसर्किट में मुकाबला रहा हिदायत‌कार इकबाल अख्तर की फल्म अच्छे मिया अच्छे मिया भी काफी अर्से से कई سालों से जीरे तक्मील फल्म थी और इस फल्म से फल्म भी नों को कुई जादा अच्छी उम्मीदे वाबिस्ता नह थी जबकि इसके मुकाबिल दूसरी रिलीज होने वाले फिल्म दुश्मन की तलाश अदाकार लाला सुधीर की जाती प्रोडक्शन थी और इस फिल्म को बड़े भरपूर अंदाज में एक बड़ी प्रोडक्शन के साथ बनाया गया इस फिल्म के एक्शन की फिल्म की रिलीज से कल बड़ी धूम थी और फिल्म बेनों को इस फिल्म से बहुत जयादा उम्मिद यह वाबसता थी जबके अच्छे मियाद से फिल्म बेनों को कोई जयादा अच्छे उम्मीद ना थी लेकिन फिल्म जब एदुल अज़ा 1978 पर दोनों फिल्में अवामी के अदालत में पेश हुई तो नतीजा अवामी सोच के बिलकुल बरक्स निकला और दुश्मन की तलाश ये एक बहुत कमजोर और गेर मतासर कुन फिल्म थी जो फिल्म भी इनों को जरा भी मतासर ना कर सकी जबके अच्छे मिया हिराइदकार अकबाल अख्तर की एक हल्की फल्की लाइट कॉमेडी तफरीफ फिल्म थी और चुँके जाहरे ही इतका मौका था तो फिल्म बीनों ने अच्छे मिया को बड़ा भरपूर रिस्मॉंस दिया बहुत पसंद किया और नाजरीन अच्छे मिया ने सिन सर्किट में शानदार गोल्डन जूबली का एज़ाज हासिल किया नाजरीन 78 के बाद सन 1989 में जो इदुलज़ा आई इस इदुलज़ा पर भी तीन बड़ी फिल्मों के दरमयान जबरदस्त मुकाबला था इदायतकारा शमी मारा की होंग कोंग में बनाई गई फुल कमर्शल फिल्म बिस होंग कोंग इदायतकार मुमताज ली खान की एक्षेंसे भरपूर मel्टी कास्ट फिल्म गेरे जखम जबके इदायतकार हसन तारिक की फिल्म नवाभजा दिया नाजरें इन तीनों फिल्मों के दर्मियान जबरदस्त मुकाबला 1989 में था और फिल्म बीनों को तीनों ही फिल्मों का बड़ी शिद्वत से इंतजार था इन फिल्मों के रिलीज से कबल लेकिन इस एक बार सबसे ज़्यादा हाईप इजायत कारा शमे मारा के फिल्म Miss Hongkong की थी क्योंकि होंग कॉंग में बनी, ये बड़ी भर्पूर दिल्चफ तफरीध फिल्म थी और इन फिल्मों की नुमाईश के बाद भी मिज्स होंग कोंगी अवाम की सबसे ज़्यादा पसंदीदा फिल्म करार पाई और इस फिल्म की नखमाद को, इसकी कॉमेडी को, इसकी लोकेशनस को, इसकी मिउζिक को लोगों ने बहुत पसंद किया होंग कॉंग के हसीन और दिलकश नजारों में फिल्माई गई फिल्म मिस होंग कॉंग और फिल बाबरशीट की आउट स्टेंडिंग परफॉर्मिंस इस फिल्म का खासा थी मिस होंग कॉंग ने शांदार डायमंड चूबली का एजाज हासिल किया जबके गेरे जखम को भी फिल्म बीनों की तरफ से जबरदस पसंदीद की हासिल होई और इस फिल्म ने भी सिन सर्केट में शांदार कामियावी हासिल की जबके हसन तारिक की नवाबजादी बुरी तरह नाकामी से दोचार हुई ये एक इंतहाई कमजोर और फुसफुसी फिल्म थी जिसे फिल्म बीनों ने कतई तोर पर ईद फेस्टिविल में रिजेक्ट किया और इस साल यानी 1989 का ईद मकाबला रहा हिदायत कारा शमी मारा की फुल मोज मस्ती और शोखियों से वरपूर फिल्म मिस हौंग कोंग के हाथ और मिस हौंग कोंग ने शानना डायमंड जूबली का एदाद हासिल करते हुए ये एद मकाबला फता किया दो फूल खिले दो होद हिले और बन गया प्यार का अफसाना जब शाम घले तो नेन दिले दिल हो गया प्यार का दीवाना दो भूल खिले नाजरेन होंग कोंग की खुबसूरत विकेशन्स पर पिक्चराइज फिल्मिस होंग कोंग का ये गीत यकिनां आप सबने बहुत इंजॉय किया होगा मैं भी ये गाना देखकर सन 1989 की एदल अज़ा के दोर में पहुँच गया था यकिनां आपके जहनों में भी बहुत सारे दोस्तों के जहनों में वही सारे ईद के ख्यालात वही ईद की खुशियां वही ईद का माहूल दिन आपके साथ करते रहेंगे हमारा आज का प्रोगाम सन 1989 पर ही हम इखदाम पजीर करते हैं इन्शालला कल ये दूसरे दिन यानि बासी ईद को फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और इससे आगे के सालों में और छिलीज होने वाले फिलमों के दरमयान होने वाले मकाबलों पर बात करेंगे आपकी यादे ताजा करेंगे आपको खुबसूरत नखमाद भी उन फिलमों की दिखाएंगे तो नाज़में, तक तक के लिए, यानी कल तक के लिए, अपने मैज़़मान खलील रशीद को इजाज़त दीजें, इंशाला, कल सुबह पिर बासीई को हमारी आपसे फिर मुलाकात रहेगी, फिर इसे तरह फिल्मी एद मकाबले की बाते होंगी, तक तक के लिए दीजे अंयों नसर कि ऱम्ह 끼 है क्यों जूने किले